आपको बता रहे हैं जहां धमतरी जिले में भगवान शीराम का आगमन 14 वर्षों के वनवास कालनोतर सिंगपुर परिशेत्र परिस्थित लोहमस रिशी आश्रम नया पारा राजिम से होते हुए नया गाउं घुडैनी, भेंजरी, मधूबन धाम जैसे शेत्रों में हुआ है यहां से विभिन गाउं से होकर कौरे गाउं परिशेत्र, धमतरी परिशेत्र से, बिर्गुड़ा परिशेत्र और सिहावा शेत्र के सैंडूर से ऐसे में धमतरी जिले में 56 किलोमीटर शेत्र को रामवन गमन पत्थ माना जा रहा है इस एरिये में 14,000 पौने लगाए जा रही हैं प्राथीन मानेता के अनुसार सिहावा पहाड स्थित शिंगी रिशी आश्रम में शिंगी रिशी से पुत्र येश्टी यग किया क्या था अगले खबाद जहाद रहा है